नमस्कार दोस्तों, Himalaya Edu Hub पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में, इस वीडियो सीरीज में बेसिकली हम बात ही कर रहे हैं, आपको पता है, current affairs के बारे में, जिसका ऑलरेडी आपको बहुत सारा कंटेंट ऑलरेडी मिल चुका है। इसमें हम डिस्कस जो करते हैं वो लेटेस्ट जो भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट रेलेवेंट न्यूज है हमारे लिए, जो फैक्चुअल बेसिस पे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, जैसा कि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी डिस्कस कर रहे हैं, तो उन क्वेश्चन पेपर को आप नोट करोगे तो आपने ये ध्यान दिया होगा कि वहां पर स्टैटिक और डायनेमिक पोर्शन का एक कॉम्बिनेशन है, स्टैटिक प्लस डायनेमिक का एक कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। और वो जो कॉम्बिनेशन है वो कहीं ना कहीं हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्या चीज तो हमारे लिए स्टैटिक में इंपॉर्टेंट है, क्या चीज हमारे लिए डायनेमिक में इंपॉर्टेंट है। तो अभी का जो ये पोर्शन है इस वीडियो सीरीज में जो हम डिस्कस करते हैं वो जनरली होता है आपका डायनेमिक पोर्शन, कि current affairs में क्या है, क्या कोई इंपॉर्टेंट अवार्ड दिया गया है, क्या कोई इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है या किसी की कोई इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये हमारा इंपॉर्टेंट सेशन रहता है। तो आप एक काम जरूर करो, इन वीडियोस को अपने दोस्तों तक पहुंचाओ, क्योंकि अभी भी एक चीज देखी गई है कि जो CUET UG का एंट्रेंस टेस्ट होता है ना, उसके बारे में बच्चों के बीच में अभी, अब बच्चों में अभी इतनी अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में आप अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो, उनको बताओ कि जिस तरीके से नीट एग्जाम होता है एमबीबीएस या फिर आप मेडिकल लाइन में एंट्रेंस लेते हो उसके लिए, या फिर जेई का एग्जाम देते हो अगर आप इंजीनियरिंग लाइन में जाना चाह रहे हो, एग्जैक्टली उसी तरीके से आप नोटिस करोगे कि यहां पर आपके लिए CUET का भी एग्जाम अवेलेबल है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो इस वीडियो का फर्स्ट आर्टिकल है, that is स्वच्छता पखवाड़ा। स्वच्छता पखवाड़ा, पखवाड़ा का मतलब हो गया फोर्टनाइट, फोर्टनाइट मतलब 15 डेज की यहां पे बात होगी। स्वच्छता पखवाड़ा 2023 जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने लॉन्च किया है। तो एक तो ये जरूर पूछ लें, याद रखना कि स्वच्छता पखवाड़ा जो रिसेंटली न्यूज में था ये किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जिसका आंसर जाएगा। इसमें मेन टारगेट क्या है कि भाई सीध, अच्छा एक तो ये ध्यान रख लेना डेट कौन सी है, डेट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। डेट है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2023। मिनिस्ट्री आपको रेलवेज ऑलरेडी बता दिया है। और इसमें आप देखोगे ये पखवाड़ा चलेगा 16 सितंबर से लेकर के 2 अक्टूबर तक। अब यहां पर ये 2 अक्टूबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो स्वच्छ भारत मिशन है ना वो भी लॉन्च हुआ था आपका सेकेंड ऑफ अक्टूबर को ही 2014 में, और इसमें टारगेट लिया गया था कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2019 तक इंडिया में जो ओपन डेफिकेशन की प्रॉब्लम है, जो खुले में शौच जाते हैं लोग, उससे हम फ्री कर देंगे इंडिया को। तो ऐसे में आप नोटिस करोगे कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2023 तक ये पखवाड़ा चलने वाला है। अब ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि जब हम स्वच्छ भारत मिशन की बात कर रहे हैं, that means यहां पर भी क्लीनलीनेस को लेकर के अवेयरनेस बढ़ाने की बात की जाएगी, ठीक है। तो ये आप जरूर ध्यान रखोगे, इसमें कोई भी लापरवाही ना हो।
सवाल ये आता है, रेलवे मिनिस्ट्री ने इनॉग्रेट किया तो इनॉग्रेशन करने वाले इंडिविजुअल कौन है? तो यहां पर आप देख सकते हो श्रीमती जया वर्मा सिन्हा, जो कि रेलवे बोर्ड के चेयरपर्सन और सीईओ हैं, उनके द्वारा ये स्वच्छता पखवाड़ा जो है वो लॉन्च किया गया है, इनॉग्रेट किया गया है। इनॉग्रेशन की डेट अगेन मैं बता देता हूं, फिफ्टींथ ऑफ सितंबर। वहीं पर दूसरी तरफ अगर आप नोटिस करो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि 16 तारीख से, 16 सितंबर से लेकर के ये चलेगा सेकंड ऑफ अक्टूबर तक 2023। तो ये है स्वच्छता पखवाड़े से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, और ये जरूर याद रखोगे कि भाई रेलवे मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया है, इसमें कोई गड़बड़ ना हो। फिर आगे बात, अच्छा ये चीज जरूर याद रख लेना स्वच्छ भारत मिशन को प्रमोट करने के लिए। अच्छा, एक इसमें बड़ी काम की चीज बताई जा रही है, वो ये है कि यहां पर आपको ये रेलवे मंत्रालय ने क्या डिसाइड किया है कि साल में कम से कम 100 घंटे आपको स्वच्छ भारत मिशन के बारे में प्रमोशन में बिताने हैं। ये एक्चुअल में कमिटमेंट है एक तरीके से, आप ये कहो कि जो रेलवे के जो आप कह सकते हो एम्प्लॉइज हैं उनसे कमिटमेंट लिया गया है कि भाई इस पखवाड़े में हम इस तरीके से काम करेंगे और कोशिश ये रहेगी कि साल में कम से कम 100 घंटे हम, आप देखोगे कि स्वच्छ भारत मिशन के जो मोटोज थे, स्वच्छता को बढ़ावा देना, ओपन डेफिकेशन है, खुले में शौच जाना, उसको बंद करना, इन चीजों को हमें प्रमोट करना है। तो ये आप जरूर ध्यान रखोगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर देखें तो वो है पर्सनैलिटी से रिलेटेड। बेसिकली श्रीनिवासन के स्वामी, श्रीनिवासन के स्वामी जिनकी फोटो आप यहां पर देख सकते हो, इनको चेयरपर्सन के तौर पे इलेक्ट किया गया है। चेयरपर्सन बने हैं ये किसके? Audit bureau of circulation. Audit bureau of circulation के नए चेयरमैन के तौर पर किसको अपॉइंट किया गया है? तो आप नाम याद रखोगे श्रीनिवासन के स्वामी। ओके, श्रीनिवासन के स्वामी जी के बारे में जानने से पहले हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन का क्या काम है। देखो सीधी बात है, जब गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के पास में पैसा जाता है और पैसा जाने के बाद में उस पैसे को कैसे खर्च किया गया, उस चीज की जो एक इंक्वायरी होती है उसको बोलते हैं ऑडिट। एक तरीके से यहां पे एक्सपेंडिचर हो गया, पैसा आ गया, पैसा खर्च हो गया, पैसे को यह देखना कि वो सही जगह खर्च हुआ है या फिर कहीं गलत, तो उस तरीके के काम को आप ऑडिट बोलते हो। और उस ऑडिट के जो भी स्टैंडर्ड्स हैं कि आप क्या-क्या चीजों पर ध्यान दोगे, वो स्टैंडर्ड्स है ना, वो कहीं ना कहीं यहां पर ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन है वो फाइनली फाइनलाइज करता है और उन्हीं स्टैंडर्ड्स को लोग आ, मतलब एक तरीके से फॉलो किया जाता है।
अब हम जान लेते हैं श्रीनिवासन के स्वामी जी के बारे में। देखो अभी फिलहाल ये एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है आर के स्वामी हंसा ग्रुप के, ठीक है, और अभी इनको chairman of audit bureau of circulation के तौर पे अपॉइंट किया गया है। यह आप जरूर ध्यान रखें, इनका जो टेन्योर रहने वाला है वो 2023 से 2024 के बीच रहेगा। इसके अलावा देखा जाए तो mister Swami, that means Srinivasan K Swami की बात करें तो ये करंटली चेयरमैन भी हैं Asian federation of advertising association के। तो ये आप इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जरूर देखोगे। हो सकता है कि नाम तो श्री, श्रीनिवासन के स्वामी जी के बारे में ही पूछे, क्वेश्चन तो इन्हीं के बारे में पूछे, बट हो सकता है कि appointment audit bureau of circulation से ना पूछ करके ये पूछा जाए, उल्टा हो जाए इसी में से इंफॉर्मेशन कि भाई अभी फिलहाल Asian federation of advertising association के चेयरमैन कौन है, तो आंसर अगेन श्रीनिवासन के स्वामी हो जाएगा। तो ये जरूर आप याद रखोगे। अगेन नेक्स्ट आर्टिकल है that is also related to important appointment. यहां पर अपॉइंटमेंट की हम बात करेंगे राहुल नवीन जी की। देखो इनको directorate of ED, enforcement directorate के डायरेक्टर के तौर पे अपॉइंट किया गया, इंचार्ज डायरेक्टर। दैट मींस जब तक नया कोई डायरेक्टर अपॉइंट नहीं हो जाएगा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का, तब तक राहुल नवीन जी हैं वो काम करेंगे यहां पर एक डायरेक्टर के तौर पर। राहुल नवीन जी एक सीनियर आईआरएस ऑफिसर है, इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज में इन्होंने काम किया हुआ है और अब वो एक एक्टिंग डायरेक्टर के तौर पे काम करेंगे जब तक इस पोजीशन को फुलफिल करने के लिए फाइनल कोई नई अपॉइंटमेंट नहीं हो जाती। दैट मींस अभी फिलहाल ये कंटिन्यू करेंगे। सवाल ये है कि राहुल नवीन जी किसकी जगह ले रहे हैं, पहले कौन थे या फिर अभी तक कौन थे जिनकी जगह अभी राहुल नवीन जी ने ली है, तो उनका नाम है संजय कुमार मिश्रा जी। ये भी पुराने आईआरएस ऑफिसर हैं, रिटायर्ड आईआरएस ऑफिसर हैं। इनको अपॉइंट किया हुआ था एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के डायरेक्टर के तौर पे। अब उनकी जगह लेंगे राहुल नवीन जी, बट वो एक तरीके से एक्टिंग डायरेक्टर ही हैं, ठीक है। जब तक नया अपॉइंटमेंट नहीं होता तब तक राहुल नवीन जी वहां पर अपनी सेवाएं देंगे। तो ये आप जरूर ध्यान रखोगे। पर, प्रवर्तन निदेशालय भी बोला जाता है, ठीक है। ये एक तरीके से सिंबल है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का। अब देखो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में जानना हमारे लिए थोड़ी जरूरी बात हो जाती है। यहां पर आप नोटिस करोगे कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का नाम बहुत आता है जब PMLA, that means prevention of money laundering act implement किया जाता है। मतलब कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी करके अगर किसी ने पैसे कमाए हैं, ठीक है, अब उस पैसे, अब यहां पर ये केसेस होते हैं बहुत बड़े, ठीक है, जैसे आपने केस सुना होगा अभी रिसेंट टाइम में ही, एक तो कांग्रेस लीडर पी चिदम्बरम जी, ठीक है, दूसरा केस आपने आ, दिल्ली के जो होम मिनिस्टर है मनीष सिसोदिया जी, उनमें उनके भी ऊपर जो रेड चल रही है, वो जो केस चल रहा है, वो सारा prevention of money laundering case के बेसिस पर ईडी ही देख रहा है सारा काम, ठीक है। तो वो उस ईडी की हम बात कर रहे हैं, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की। तो ईडी बेसिकली एक मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट करती है कि कहीं पर क्या मनी लॉन्ड्रिंग या गफलेबाजी हो रही है पैसे के मामले में, या फॉरेन एक्सचेंज के मामले में कहीं गफला हो रहा है। जैसे आपने कभी बार सुना होगा कुछ एनजीओज का नाम आता रहता है कि भारत के बाहर से फंडिंग आ रही है, ओके, उन एनजीओज के पास में, और उन एनजीओज को यही बोला जाता है कि आपको इंडिया को डिस्टेबलाइज करना है। अब वो डिस्टेबलाइज करने के लिए उस पैसे का यूज करते हैं। पैसा डॉलर्स में भी आ सकता है, यूरो में भी आ सकता है, किसी भी इंटरनेशनल करेंसी में आ सकता है। तो ऐसे में पॉइंट क्या आ रहा है कि पैसे का गलत यूज या फिर जो फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है उसका रिसीव करने का तरीका अगर कहीं पे गड़बड़ है तो उन चीजों को इन्वेस्टिगेट करने की ड्यूटी आती है एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की। फिर हम फंक्शनिंग की बात करें तो ये देखो ईडी जो है ना वो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर है। That means ministry of finance, ministry of finance का एक डिपार्टमेंट जिसका नाम है रेवेन्यू डिपार्टमेंट, और रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर में काम करता है आपका एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट, याद रखना। फिर सवाल आता है स्टैब्लिश कब हुआ? देखो ईडी स्टैब्लिश हो गया था 1 मई 1956 को, और उस टाइम पर इसका नाम रखा गया था एनफोर्समेंट यूनिट। एक चीज आप ध्यान रखना, उस टाइम पर जब ये स्टैब्लिश हुआ था उस टाइम पर इसका नाम एन, क्या एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ना होकर के एनफोर्समेंट यूनिट हुआ करता था। नंबर टू, इसका जो स्टैब्लिशमेंट था वो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू में ना होकर के इसका अपॉइंट, इसका जो स्टैब्लिशमेंट है वो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर में हुआ था। फिर उसके बाद में ट्रांसफर कर दिया गया था, ठीक है, नाम भी चेंज कर दिया गया, नाम पड़ गया फिर एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट, पहले था एनफोर्समेंट यूनिट, फिर डायरेक्टोरेट नाम दे दिया, और जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर चला गया। स्टैब्लिश हुआ उस टाइम पर department of economic affair ministry of finance, उसके अंडर काम करता था, ठीक है। इसके अलावा इनका जो काम था उस टाइम पर जब ये स्टैब्लिश हुआ था, देखो 1956 में स्टैब्लिश हो गया, नेहरू जी का टाइम था, और उस टाइम पर एक एक्ट चलता था फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट फेरा, 1947 का वो एक्ट था। उस एक्ट को इंप्लीमेंट करने का काम किया करते थे। फेरा मतलब foreign exchange regulation, that means बाहर से ऐसा कोई पैसा तो नहीं आ रहा ना जो इंडिया के टुकड़े करवाने की बात कर रहा हो, ऐसा तो पैसा नहीं आ रहा ना जो इंडिया के लिए खतरे का काम कर दे। तो उस चीज को ध्यान रखते हुए ये एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट जो है वो स्टैब्लिश किया गया था। सवाल आता है हेडक्वार्टर कहां पर है? हेडक्वार्टर है दिल्ली में। और आप देखोगे इसको जनरली लीड कौन करता है? जनरली लीगल सर्विस ऑफिसर्स होते हैं जिनको लॉज के बारे में, कानूनों के बारे में ज्ञान होता है, वो जनरली इसको लीड किया करते हैं, ठीक है।
इसके अलावा इसकी दो ब्रांचेज हैं, एक तो बॉम्बे में और एक कलकत्ता में। इसका मतलब ये हुआ कि हेडक्वार्टर तो हो गया दिल्ली में, बाकी उसके अलावा ऑपरेशंस कंडक्ट करने के लिए इसकी दो ब्रांचेज हो रहे हैं, बॉम्बे और कलकत्ता। तो ये आप ध्यान रखोगे इसके बारे में। यहां पर हमने बात की राहुल नवीन जी के बारे में, प्लस एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के बारे में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है that is related to some kind of campaign and programs. Okay, यहां पर आप नोटिस करोगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक unified portal for agricultural starts, that means एक ऐसा पोर्टल या वेबसाइट डेवलप की गई है जहां पर एग्रीकल्चर से रिलेटेड एक्टिविटीज से रिलेटेड डेटा जो है वो ओपनली अवेलेबल होगा। सीधी बात, लोग जो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व होते हैं, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं, उन लोगों को कई बार ये समझ में नहीं आता कि भाई एमएसपी कितनी मिल रही है, ठीक है, फर्टिलाइजर किसकी रेट क्या चल रही है, वो डाउट्स रहते हैं। तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड अगर आप कोई भी काम करते हो ना, तो वहां पर आप इस पोर्टल को, जो unified portal for agriculture statistics है, इसको अगर एक्सेस करोगे, जिसको बोला जाता है यू पेज, ठीक है, U P A G, okay, U page बोल सकते हो। इस प्लेटफॉर्म को जाके आप एक्सेस करके पूरी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हो और आपको कोई डाउट हो तो वो क्लियरेंस ले सकते हो। इससे क्या होगा, एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में आसानी होती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये स्टार्ट किया गया है, किया है। एम क्या है, एग्रीकल्चर सेक्टर को रेवोल्यूशनाइज करना on the basis of data management. इसमें एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूं। पिछले साल कितना भाव रहा होगा खेती में, पिछले साल कितना रेनफॉल रहा होगा, क्या ट्रेंड है, अभी की बार मानसून कैसा रह सकता है, इनके बारे में सारे। अब देखो टेक्निकलिटी एक फार्मर को जनरली समझ में नहीं आती। जैसे हम बोले कि अभी अब की बार अल नीनो इफेक्ट है ना, उसकी वजह से अभी मानसून थोड़ा सा सितंबर मंथ में आते आते वीक पड़ गया, अगर ये बोल दिया जाए। बट सवाल यह है कि अल नीनो होता क्या है, ये समझ में किसको आएगा। अब आप अगर स्टूडेंट हो तो आपको तो समझ में आ जाएगा कि हाँ जी अल नीनो, आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा डेफिनेटली इलेवेंथ क्लास की में कि एबनॉर्मल वार्मिंग हो जाती है पैसिफिक ओशन के ईस्टर्न पोर्शन में, वही अल नीनो होता है जनरल अगर बात करें। बाकी टेक्निकलिटीज में हम आगे फर्दर जाएंगे। पॉइंट यहां पर यह है कि एग्रीकल्चर को कैसे हम डेटा मैनेजमेंट के बेसिस पे इंप्रोवाइज कर सकते हैं, कैसे उसमें प्रोडक्टिविटी राइज कर सकते हैं, उस पर काम किया जाएगा। अच्छा, ये जो प्रोग्राम है या पोर्टल है, ये लॉन्च किसने किया? आप देखोगे प्रोफेसर रमेश चंद, जो खुद नीति आयोग के मेंबर हैं, प्लस वो एग्रीकल्चर एक्सपर्ट हैं, तो उन्होंने इस प्रोग्राम, इस इनिशिएटिव, इस पोर्टल को लॉन्च किया है। काम क्या है अगेन, इस पोर्टल पे रियल टाइम रिलायबल और स्टैंडर्डाइज्ड इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी, जिसको एक्सेस करके आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी अगर डिसीजन लेना चाहो तो वो लेना आसान होगा। तो आप जरूर याद रखोगे यू पेज, ठीक है। रिसेंटली न्यूज में था, क्या है यू पेज, तो आप बता दोगे इसके बारे में। नेक्स्ट देखो, राष्ट्रभाषा कीर्ति पुरस्कार के बारे में ये आर्टिकल है। राष्ट्रभाषा आपको पता होनी चाहिए, हिंदी है, ठीक है, हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है वैसे, बट ऑफिशियल लैंग्वेज की बात, राष्ट्रभाषा नहीं राजभाषा, सॉरी राजभाषा, ऑफिशियल फंक्शनिंग की बात कर रहे हैं। तो यहां पर जो कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है ना, कैग, कैग ऑफिस को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार है वो दिया गया है। यहां पर आप देख सकते हो जो अभी करंटली कैग हैं वो रिसीव कर रहे हैं इस अवार्ड को। अब सवाल यह है कि ये अवार्ड किस पर्पज से दिया जाता है। देखो जैसा मैंने आपको बताया कि हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, तो ऐसे केस में क्या हो जाता है, इस केस में क्या हो जाता है कि आपको वहां पर यह देखने की जरूरत होती है कि आ, एक तरीके से जो फंक्शनिंग आपकी हिंदी लैंग्वेज में हो रही है तो उसको प्रमोट करने के लिए आप क्या काम कर रहे हो। That means आपकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उस ऑफिशियल लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए आपके क्या काम किए जा रहे हैं। तो ऐसे में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पार्ट है, यूनियन मिनिस्ट्री है, उनके द्वारा ये चीज प्रमोट की जाती है, ठीक है। तो ऐसे में आप देखोगे देखोगे कि comptroller and auditor general of India को अभी राजभाषा कीर्ति पुरस्कार है वो दिया गया है। आप देखोगे कि राजभाषा पॉलिसी को प्रमोट करने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, कंट्रीब्यूशन रहा है, उसको यहां पर रिकॉग्निशन मिला है। ऐसे में आप देखोगे ये अवार्ड किसने दिया, अवार्ड देखो union home minister Amit Shah ji हैं, उन्होंने नहीं दिया, उनके अंडर में उनके साथ काम करने वाले जो स्टेट मिनिस्टर है उन्होंने दिया है। और इसको लीड कर, अच्छा ये जो स्टेट मिनिस्टर है ये लीड किसको कर रहे हैं, डायरेक्टरेट जनरल राजभाषा, ठीक है, उसको लीड कर रहे हैं, उस डिपार्टमेंट की तरफ से उन्होंने ये अवार्ड दिया है और अवार्ड दिया गया है कैग ऑफिस पुणे में, ठीक है, ये ध्यान रख लेना क्योंकि कैग ऑफिस ने इस चीज को, राजभाषा को प्रमोट करने में बहुत काम किया है, इसका ये एक रिकॉग्निशन है। इसमें देखोगे कि ऑफिशियल लैंग्वेज पॉलिसी को प्रमोट करने में कैग ने अच्छा काम किया है, तो ये अवार्ड दिया गया है 2022-23 के लिए। एक ये साल जरूर याद रखोगे कि 2022-23 के साल के लिए अवार्ड दिया गया है। अब देखो कैग के बारे में जानना हमारे लिए जरूरी है। सबसे पहली बात, कैग की फुल फॉर्म क्या है ये आपको पता होनी चाहिए। कैग की फुल फॉर्म है कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है। इसके बारे में अगर बात करें, इस पर्टिकुलर बॉडी के बारे में बात करें तो ये बॉडी है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो फिफ्थ पार्ट है उसमें चैप्टर फिफ्थ आप निकाल के देखो, उसमें आर्टिकल 148 से 151 के बीच में कैग के बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी। दैट मींस कैग एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये आप जरूर याद रखोगे, कई बार क्वेश्चन आता है, ठीक है।
कि कैग एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है, या कुछ और एक्स वाई जेड कुछ भी दे दे, fourth option none of the above भी बोल सकता है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस दिए हुए हैं, राइट। स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब कोई लॉ बनाया गया उसके बेसिस पे आपका ये फॉर्मुलेशन हुआ, या फिर आपको ये बोल दे कि भाई एग्जीक्यूटिव बॉडी है कि हाँ भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्डर के बेसिस पे, जैसे नीति आयोग है, है ना, नीति आयोग को क्या बोला जाता है, एक तरीके की कॉन्स्टिट्यूशनल एग्जीक्यूटिव बॉडी बोली जाती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टैब्लिश की थी। तो वो चीज यहां पर आपको क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा देखा जाए तो फंक्शन क्या है, फंक्शन देखो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर जो भी पब्लिक अकाउंट है, मतलब लोगों के द्वारा दिए हुए टैक्स के पैसे को सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट कैसे यूज कर रही है, उस यूज किए हुए तरीके को एक तरीके से इन्वेस्टिगेट करना, वही बात ऑडिटिंग वाली बात, ऑडिट करते हैं और फिर उसके बाद में जो रिपोर्ट है ये जाती है फिर पहले तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का मुद्दा है तो जाएगी पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में डायरेक्टली नहीं जाएगी, पहले जाएगी प्रेसिडेंट के पास में, फिर प्रेसिडेंट कैग रिपोर्ट को पुट करेंगे पार्लियामेंट में, फिर उसके ऊपर डिस्कशन डिबेट ये चलता रहता है। वहीं पर दूसरी अगर बात करें तो स्टेट लेवल का अगर इन्वेस्टिगेशन हुआ है तो उससे रिलेटेड जो मुद्दा है वो गवर्नर के पास जाएगा, गवर्नर के थ्रू वो रिपोर्ट कैग की कहां जाएगी फिर वहां के लेजिस्लेचर में। तो इस तरीके से कैग की रिपोर्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है और कैग को गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स भी बोला जाता है। गार्जियन कैसे प्रोटेक्शन करते हैं भाई, आप पैसा यूज कर रहे हो, लोगों के द्वारा दिया हुआ टैक्स का जो पैसा है उसको आप यूज कर रहे हो, तो ऐसे में लोगों के बिहाफ पर वो एक तरीके से इन्वेस्टिगेट करेंगे, ऑडिट करेंगे कि पैसे का सही यूज हो रहा है या गलत यूज हो रहा है। तो इसलिए इनको क्या बोल दिया, गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स, ये आप ध्यान रखोगे। इसके अलावा गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना जरूरी हो जाता है। इसके अलावा देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है कि अभी के टाइम पे कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन है, तो आप याद रख लोगे श्री गिरीश चंद्र मुर्मू जी, ये अभी current comptroller and auditor general हैं इंडिया के। और ये जरूर याद रखना कि आर्टिकल 148 से लेकर के आर्टिकल 151 के बीच में आप कैग के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में पाओगे, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन देखो तो। तो इस तरीके से एक ये भी इंपॉर्टेंट हमारे लिए आर्टिकल था। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये है कि अब इंडिया भी OIML सर्टिफिकेट्स इशू कर सकता है। सबसे पहले OIML की फुल फॉर्म क्या है वो हमें पता होनी चाहिए। OIML है एक फ्रेंच नेम है। OIML को अगर यहां पर तुम लोग इस एब्रीवेशन से ये नाम अगर इंटरप्रेट करने की कोशिश करो तो मुश्किल होगी, क्योंकि ये फ्रेंच वर्ड है, फ्रेंच एंटिटी है, फ्रांस में स्टैब्लिश्ड है। एंटिटी फ्रेंच नहीं है, इंटरनेशनल एंटिटी है नो डाउट, बट फ्रांस में स्टैब्लिश्ड है, तो नॉमेनक्लेचर है वो फ्रेंच लैंग्वेज में है, तो थोड़ा सा आगे पीछे वर्ड्स हो रहे हैं। इसको देखोगे international organisation of legal metrology.
मीट्रोलॉजी बोल सकते हो। मीट्रोलॉजी का मतलब यहां पर सीधी बात है, ये सारा का सारा कंटेक्स्ट है मीटर से रिलेटेड। जो आप मीटर यूज करते हो, वैसे यहां पर ये मीटर नहीं आएगा, वन सेकेंड। जैसे आप नॉर्मली देखो कि मान लो कोई पल्स मीटर है, ठीक है, मीटर, या फिर आपका या यो ब्लड ग्लूकोज मेजर करने के लिए, ब्लड शुगर लेवल मेजर करने के लिए जो मीटर काम में आते हैं वो मीटर्स हैं। उन मीटर्स के स्टैंडर्ड को फाइनलाइज करने के लिए ये बॉडी कॉन्स्टिट्यूटेड है, OIML। इससे क्या होगा, अब इंडिया भी इसका जब अप्रूवल ले चुका है ना, तो कल को ना हम हमारे यहाँ पर जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम को प्रमोट कर रहे हैं, तो उसमें हम मैन्युफैक्चरिंग जब बढ़ाएंगे तो हमारे प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में बेचने के लिए हमें किसी दूसरे कंट्री से पहले सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं होगी। जब हम खुद OIML certificate issue करने के काबिल बन चुके हैं तो हमारे खुद के प्रोडक्ट को हम सर्टिफाई कर देंगे। सर्टिफाई करने के बाद में वो इंटरनेशनल मार्केट में प्रोडक्ट धड़ल्ले से बिकेगा। क्यों? सीधी बात है, आप ब्रांड के पैसे ज्यादा क्यों देते हो? कोई भी ब्रांडेड चीज खरीद के लाते हो, पैसे ज्यादा क्यों देते हो? क्योंकि उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू है, क्रेडिबिलिटी है, उसमें से आपको रिटर्न जो भी मिलेगा वो अच्छा मिलेगा, आपको एक कॉन्फिडेंस है। तो वो कॉन्फिडेंस मिलना शुरू हो जाएगा जब हम इस सर्टिफिकेट को इशू करना स्टार्ट कर देंगे, जो कि इंडिया को अब अप्रूवल मिल चुका है। ठीक है, एक चीज ध्यान रखनी है कि ये सर्टिफिकेट इशू करने की अथॉरिटी किसको मिल रही है? डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर के अंडर में लीगल मेट्रोलॉजी डिवीजन जो है वो सर्टिफिकेट इशू करेगा। ठीक है, अगर international organisation of legal metrology की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? यह है पेरिस में, और स्टैब्लिश हुआ था 1955 में। काम क्या है? काम मैंने बता दिया आपको ऑलरेडी कि जैसे आप कोई भी नया मीटर डेवलप करना चाह रहे हो मेजरमेंट के लिए, मीटर का यूज किस लिए किया जाता है? मेजरमेंट्स के लिए। अगर आप मेजरमेंट के लिए कोई भी मीटर यूज कर रहे हो, ठीक है, तो उसका क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए, क्या कैलिब्रेशन है, क्या उसमें एफिशिएंसी एकदम प्रॉपर है, क्या उसमें एरर्स हैं, उनकी गारंटी फिर इस सर्टिफिकेट के बेसिस पे फाइनलाइज हो जाएगी कि हाँ जी बढ़िया चीज हमने परचेज कर ली। क्योंकि इंडिया यूरोप को, यूएसए को, इनको मीटर्स एक्सपोर्ट करता रहा है। पहले हमें अप्रूवल लेना पड़ता था, बट अब हम जब खुद सर्टिफिकेट इशू करने वाली एंटिटी बन चुके हैं तो ये प्रॉब्लम अब नहीं आएगी। तो ये चीज आपको ध्यान रख लेनी है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है that is related to world ozone day 2023। इस आर्टिकल में मेन जो काम की बात है वो ये कि ओजोन डे ऑब्जर्व कब किया जाता है, तो आपको ये ध्यान रख लेना, एक तो 16 सितंबर को, हर साल की 16 सितंबर होती है, उसको विश्व ओजोन दिवस के तौर पे ऑब्जर्व किया जाता है। अब की बार जो ओजोन दिवस देखा गया है 16 सितंबर को, उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम ये रही Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change. ये थीम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change, कि आपको ओजोन लेयर को बचाना है प्लस क्लाइमेट चेंज को रोकना है, ये थीम रही। अच्छा, इसके लिए आप किस पे फोकस करोगे? Montreal protocol. अब सवाल यह है, थीम तो हो गई, अब थीम में ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है वो समझे। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यहां पर यह आती है कि ये जो ओजोन डे सेलिब्रेशन हो रहा है, इसमें आप नोटिस करोगे कि सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर 1987 कनाडा की सिटी मॉन्ट्रियल, और वहां पर एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट फाइनलाइज होता है, और उसी दिन से ओजोन लेयर के बारे में एक अवेयरनेस आई, लोगों ने काम करना शुरू किया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन फ्रीऑन गैस जिसको बोलते हैं उसके रिलीज को रोकना। नो डाउट आपने ये चीजें अभी तक पढ़ ली होगी, नहीं पढ़ी है तो आप चीजें देखोगे, कवर करोगे जब अब इन चीजों के बारे में। जैसे आप ट्वेल्थ की पॉलिटिकल साइंस की अगर बुक पढ़ते हो तो उसमें ये चीज आपको मिलेगी, या आप एनवायरमेंट की थोड़ी स्टडी करते हो, जैसे बायोलॉजी की ट्वेल्थ क्लास वाली जो बुक है आपकी, उसमें लास्ट के जो चार चैप्टर हैं बड़े इंपॉर्टेंट है, वो एनवायरमेंट इकोलॉजी से रिलेटेड है, वहां पर भी इस चीज से रिलेटेड आप कंटेंट स्टडी करोगे। ठीक है, तो पॉइंट यह है कि मॉन्ट्रियल जो कि कनाडा की एक सिटी है, वहां पर ये एक प्रोटोकॉल साइन हुआ और इस प्रोटोकॉल को साइन किया गया था सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर 1987 को, और इसी दिन से ये था कि एक तरीके से इंटरनेशनल कंसेंसस निकल के आई, सहमति निकल के आई कि हमें कैसे भी करके ओजोन लेयर को बचाना है, क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस जिसको फ्रीऑन गैस बोलते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, जिसको हम रेफ्रिजरेशन में यूज करते हैं, जैसे आप कूलिंग के लिए एसी में, फ्रिज में, इनमें यूज करते हैं। अब तो इनका यूज बंद हो गया, बट कोई जमाने में जब यूज होती थी ना, तो इसकी वजह से ये क्या है, ओजोन लेयर जो एटमॉस्फेयर के स्ट्रेटोस्फेयर में प्रेजेंट है, है ना, जैसे आप ऊपर जाओ, नीचे से क्षोभ मंडल, समताप मंडल, समताप मंडल का जो अपर लेयर पोर्शन है, ठीक है, क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फेयर, फिर आपका समताप मंडल ट्रोपोस्फेयर, देन स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर में अपर पोर्शन जो है वहां पर कंफाइनमेंट होता है ओजोन गैस का, जिसको आप टेक्निकली कई बार पढ़ लेते हो ओजोन लेयर। ओके, तो वो ओजोन लेयर क्या करती है, आपकी अर्थ पर आने वाली जो सन से आने वाली हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज हैं, उन अल्ट्रावायलेट रेज को रोकती है अर्थ सरफेस से पहुंचने से पहले, जिससे कि अर्थ पे रहने वाली लाइफ की प्रोटेक्शन हो सके। तो इस तरीके से ओजोन जो है वो एक तरीके से लाइफ सेविंग गैस है स्ट्रेटोस्फेयर में अगर वो प्रेजेंट होती है तो। तो कुल मिला के पॉइंट क्या आ रहा है कि इस ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन के लिए ये एग्रीमेंट साइन हुआ था 1987 में सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर को, और इसीलिए 16 तारीख को ही, 16 सितंबर को ही डिक्लेयर कर दिया गया इंटरनेशनल ओजोन या वर्ल्ड ओजोन डे।
थीम आपको ध्यान रख लेनी है। इसके अलावा देखा जाए तो हमारे यहाँ पर ओजोन की प्रोटेक्शन के लिए कौन एंटाइटल्ड है, किसकी ड्यूटी है, तो आंसर आ जाएगा ministry of environment forest and climate change. उन्होंने भी ट्वेंटी नाइन्थ ओजोन डे को सेलिब्रेट किया, ऑब्जर्व किया। ठीक है, इसके आगे अगर देखें तो नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है that is related to Shanti Niketan. देखो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट जो है वो डिक्लेयर हुई है। यूनेस्को ने अभी फोर्टी फिफ्थ मीटिंग हुई, कहां पे? ये सऊदी अरब में मीटिंग हुई थी यूनेस्को की। यूनेस्को की बात करें तो नाम में ही यूएन है, दैट मींस यूनाइटेड नेशन की बॉडी है ये, United Nation Education Science and Cultural Organisation UNESCO. इसकी मीटिंग होती है सऊदी अरब में। ये ऐसी बॉडी है जिसका काम क्या है, इंटरनेशनली टेंजिबल और नॉन टेंजिबल, जो भी इंटेंजिबल और टेंजिबल, टेंजिबल का मतलब जो चीजें हम टच कर सकते हैं, जैसे पेन है इसको टच कर सकते हो। इंटेंजिबल मतलब जैसे आपकी कुछ दिमागी कुछ चीज है, जैसे आपका आप यूं कहो डांस हो गए, म्यूजिक हो गया, गाने हो गए, गानों का स्टाइल हो गया, ठीक है, अलग अलग घराने, म्यूजिक स्टाइल्स, वो भी कहीं ना कहीं प्रिजर्वेशन रिक्वायर्ड रहती है, उनको बचाने की जरूरत हमें रहती है। तो यहां पर शांति निकेतन को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में ऐड कर दिया। इसका मतलब अब शांति निकेतन की प्रोटेक्शन के लिए फंडिंग भी आएगी, ओके, और साथ में एक अलग ही अटेंशन पे किया जाएगा शांति निकेतन की प्रोटेक्शन के लिए। और उन, और देखा जाए तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जब किसी भी प्लेस को डिक्लेयर कर दिया जाता है तो वहां पर टूरिज्म भी प्रमोट होता है, लोग जो हैं वो फिर वहां पर घूमने आने लग जाते हैं। ठीक है, ऐसे में टूरिज्म भी बढ़ता है। ठीक है, अब आप देखो यहाँ पर शांति निकेतन के बारे में थोड़ा जानते हैं। शांति निकेतन बेसिकली वेस्ट बंगाल में एक टाउन है, अभी करंटली देखा जाए तो। इसको स्टैब्लिश किसने किया था? 1901 में हमारे रिनाउंड पोइट रविंद्रनाथ टैगोर जी, उनके द्वारा इस इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश किया गया था। इसका मेन टारगेट था एजुकेशन देना, ठीक है, इसके साथ में कल्चरल प्रिजर्वेशन, कल्चर को कैसे बचाए रखा जा सकता है, वो सारे काम यहाँ पर इन्होंने किए। फिर जब इस इंस्टीट्यूशन को उन्होंने एक रेजिडेंशियल स्कूल के तौर पर डेवलप किया, लोग जब आकर के पढ़ने लग गए, इंडियन ट्रेडिशंस के बारे में समझने लग गए, तब आप देखोगे कि इसी इंस्टीट्यूशन का नाम बदल करके 1921 में वर्ल्ड यूनिवर्सिटी के तौर पे दे दिया, विश्व भारती का नाम दे दिया इसको। ठीक है, इसके अलावा शांति निकेतन की बात करें तो इंडिया की तरफ से ये फोर्टी फर्स्ट साइट है जिसको यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में जगह दी है। इसका मतलब ये कि 40 ऑलरेडी है आपके पास में। अब आपको क्या करना है, ये जो 40 है ना, इनके बारे में एक बार पढ़ना जरूर है, आप अपनी नोट मेकिंग प्रोसेस में लग जाओ, ठीक है, क्योंकि नोट्स जब प्रॉपर बन जाते हैं तो फिर उसका आप रिवाइज करते हो, बड़ी आसानी होती है। ओके, तो ये शांति निकेतन को आप देख सकते हो, ये एक छोटी सी इमेज पिक की गई थी कि किस तरीके से अभी तक भी आप नाइनटीन ट्वेंटीज़ की जो नाइन्टीज़ की जो नाइनटीन हंड्रेड के बाद की जो बिल्डिंग है, जिस तरीके से वहाँ पर पढ़ाई लिखाई को प्रमोट किया गया था, उसके बाद में वहाँ की जो भी आप कह सकते हो कि आर्किटेक्चर है उसको भी प्रोटेक्ट किया गया है, वो सारी चीज़ें क्या शो करती है कि एक्चुअल में कितनी इंपॉर्टेंस है इस पर्टिकुलर साइट की। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर जी से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आ जाएं, क्योंकि स्टैटिक पार्ट में कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आप यहां पर नोटिस करोगे रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्म हुआ 7 मई 1861 को कलकत्ता इंडिया में। ये बंगाली फैमिली में पैदा हुए, नो डाउट वहीं बंगाली थे, वहीं पर इन्होंने शांति निकेतन स्टैब्लिश किया। फिर आप देखोगे ये 13 भाइयों में से यंगेस्ट थे, ठीक है, यंगेस्ट ऑफ 13 चिल्ड्रन। इसमें आप देखोगे इनकी क्वालिटी पॉलीमैथ, दैट मींस ये क्लास थे, बहुत सारे फील्ड्स में एक्सेल किया हुआ था, बहुत कुछ इनको अच्छे से आता था। आप यहां पर देख सकते हो philosopher, musician, playwrights, painter, educator, social reformer, हर सेगमेंट में इन्होंने काम किया है। इनको नोबेल प्राइज भी मिला हुआ है। देखो इंडिया में नोबेल प्राइज तो आए हुए हैं, बट जब आप क्रिटिक्स की सुनोगे ना कि इफेक्टिव नोबेल प्राइज कब आया, तो एक ही आंसर मिलता है, वो है रविंद्रनाथ टैगोर। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने खुद के काम से, जो खुद की क्वालिटी होती है जिसके लिए नोबेल प्राइज जाना जाता है, उसके लिए नोबेल प्राइज जीता है। बाकी नोबेल प्राइज फॉर पीस तो बहुतों ने जीते हैं। नोबेल प्राइज ऑफ पीस की अगर बात करें तो आप देखोगे कि बराक ओबामा को भी मिला हुआ है, जिसके टाइम पर बहुत सारे बॉम्ब्स गिराए गए थे अलग अलग मुस्लिम कंट्रीज पे, तो वो एक अलग पॉइंट है। जब बात आए कि इंडिविजुअल की क्वालिटी क्या है, खुद की क्वालिटी के, मैं क्रिटिक्स का ओपिनियन बोल रहा हूं, मेरा ओपिनियन नहीं है, ध्यान रखना आप, ठीक है। पॉइंट यह है कि नोबेल प्राइज इनको मिला, इनकी एक क्रिएशन है गीतांजलि। गीतांजलि मतलब सॉन्ग ऑफरिंग, जब आप किसी को देते हो ना कोई चीज, अंजलि, उस हिसाब से, तो गीतों की अंजलि, राइट, गीतांजलि। तो इन्होंने अपनी तरफ से ये क्रिएशन 1913 अपनी आ, की थी। 1913 में इनको फर्स्ट एशियन बने थे जब इनको नोबेल प्राइज मिला था लिटरेचर का। ये ध्यान रखना, लिटरेचर का नोबेल प्राइज मिलना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। फिर बात करें रविंद्रनाथ टैगोर जी को नाइटहुड की उपाधि भी मिली थी। दैट मीन्स जो सर लगा था ना सर, वो उपाधि भी इनको मिली थी। पर इन्होंने क्या किया कि जब जलियांवाला बाग मैसेक्री हुआ था ना 1919 में, 1919 में, उसके बाद में उसका प्रोटेस्ट करने के लिए इन्होंने बोल दिया कि मैं ये अवार्ड बिल्कुल भी नहीं रखूंगा। कौन सा? नाइटहुड का। क्यों? कि जिन लोगों ने अवार्ड दिया है बोले वो लोग मेरे लोगों को मारते हैं, मेरे देश के निर्दोष लोगों को मारते हैं, तो मेरी तरफ से मैं इसको रिटर्न करूंगा। तो ये एक तरीके से एथिक्स वाली बात आती है। आप भी आज भी आप खुद देखते होंगे ये एक प्रोटेस्ट करने का तरीका होता है। अवार्ड वापसी करके भी कई बार ऐसे इश्यूज आते रहते हैं कि जो जिन लोगों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कुछ अवार्ड्स दिए गए हैं वो लोग ये कहते हैं कि भाई हम अवार्ड नहीं रखेंगे क्योंकि हमारे हिसाब से जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक्शंस लिए जा रहे हैं वो गलत हैं, या कुछ भी तरीके से वो अपनी एक्शंस या अपनी तरफ से एक रिएक्शन शो कर सकते हैं। खैर कंटेक्स्ट हमारा ये है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को नाइटहुड अवार्ड मिला था क्योंकि उन्होंने लिटरेचर में जो काम किया था उसके लिए, और अवार्ड किसने दिया था 1915 में? यूके के किंग जॉर्ज ने, जॉर्ज फिफ्थ ने, और इनको नाइटहुड की उपाधि इन्होंने रिनाउंस कर दी थी, छोड़ दी थी, क्योंकि जलियांवाला बाग मैसेक्री में बहुत से निर्दोष लोगों की डेथ हो गई थी। तो इस तरीके से रविंद्रनाथ टैगोर जी का ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए कुछ ज़रूरी थे, वो हमने देख लिए। ठीक है, फिर इसके बाद बात करें तो रविंद्रनाथ टैगोर जी का कंट्रीब्यूशन हमारे नेशनल एंथम को लिखने में भी है। आप देखोगे कि हमारा जो जन गण मन, जो इंडियन नेशनल एंथम है वो भी इन्हीं का लिखा हुआ है, और बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है अमार सोनार बांग्ला, ये भी इन्हीं का लिखा हुआ है। तो ये बात बहुत बार पूछी जाती है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा कौन-कौन से कंट्रीज के नेशनल एंथम लिखे गए, अगर ये बो-, बोला जाए आपसे तो, और ऑप्शन में दे दिया जाए फर्स्ट इंडिया, सेकंड ऑप्शन आपको दे दिया जाए बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन आपको दे दिया जाए श्रीलंका, और फिर बोल दिया जाए कि हाँ भाई फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और कॉम्बिनेशन में बोल दे A B C A B, तो इस तरीके से आपको इंडिया और बांग्लादेश याद रख लेना है। ठीक है, और ये भी ध्यान रख लेना कि अमार सोनार बांग्ला ये नेशनल एंथम किस कंट्री का है, बांग्लादेश का। ठीक है, लिटरेरी वर्क्स की अगर बात करो तो यहां पर आप देख सकते हो उनके द्वारा लिखी हुई जो बुक्स हैं वो सीधा मेंशन किया हुआ है। ठीक है, तो देखो ये वीडियो थोड़ा सा हो गया लेंदी, बट यस हमने बहुत सारे आर्टिकल्स कवर किए हैं। ये जो सीरीज है हमारी इसी तरीके से आपको कंटिन्यू मिलती रहेगी। कल भी इसी तरीके से हमारा आगे का जो पोर्शन है वो कवर करेंगे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।